Okay so hello everyone, आज हम लोग करने वाले हैं Baby Girl Haircut, जिसे आप लोग एप्पल कट या फिर Baby Girl Haircut के नाम से जानते हो। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाऊंगा। बिफोर का हेयर्स देख सकते हो कि हेयर्स काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो गए हैं और इस लॉन्ग हेयर को हम लोग एक्सट्रीमली short haircut करके बहुत ही अमेजिंग सा हेयर कट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम हेयर्स को अच्छी तरीके से वेट या थोड़ा सा गीला कर लेते हैं, क्योंकि इन्होंने घर से शैम्पू कंडीशनर करके आया है, तो इसीलिए हम लोग खाली इसे वाटर स्प्रे करके अच्छी तरीके से वेट कर रहे हैं। बालों को गीला करने के बाद ही कट करना है, क्योंकि गीला करने से हमारा जो ग्रिपिंग है बहुत ही अच्छी तरीके से बैठता है और हम लोग कट बहुत अच्छी तरीके से कर पाते हैं। तो दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक बने रहना और चैनल पर पहली बार विजिट किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि इतना ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो और इतने नए नए जो हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियो लाता हूँ, वो आप लोग को काफ़ी कुछ सीखने मिलता है। तो ज़रूर लाइक करना और अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो देखिए हम लोग ने बैक साइड में हमने सेक्शनिंग निकाला है नेप एरिया पे, जहां पर हम लोग गाइडलाइन क्रिएट करेंगे। तो दोस्तों जब भी आप लोग हेयर कट करो हमेशा बेसिक फोर सेक्शंस निकालने के बाद में फिर जहां से सेक्शनिंग करनी है वहां से आप लोगों को कट करना शुरू करना है। तो हम यहाँ पर नेप एरिया पे लिए हैं, हमने गाइडलाइन क्रिएट कर लिया है। हमें यहाँ पर काफ़ी शॉर्ट हेयर चाहिए, इसलिए हमने जो नेप एरिया का कट किया है बहुत ही एक्सट्रीम शॉर्ट किया है। और फिंगर की ग्रिपिंग देख सकते हो एकदम स्ट्रेट, जिस तरह से हम ज़ीरो डिग्री में कट करते हैं उस तरह से आप लोग को इसे वन लेंथ कट करना है। तो one length zero degree same ही है। वन लेंथ कट करने के लिए हमें ज़ीरो डिग्री का यूज़ करना पड़ता है, इसके बिना हमारा वन लेंथ नहीं होता। तो हम जो बॉब कट करते हैं, जो लॉन्ग बॉब कट करते हैं, जो ब्लंट कट करते हैं, ये सारी चीज़ों में हम जो यूज़ करते हैं डिग्री का वो होता है हमारा ज़ीरो डिग्री। तो यहाँ पर देख सकते हो कि हमने सेक्शनिंग दूसरी ओपन की है और सेम उसी गाइडलाइन के अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पर गाइडलाइन हमें दिखा नीचे से, then हमने उसे किया कट। सीजर देख सकते हो मेरी किस तरह से चल रही है, मेरी जो हैंड की जो ग्रिपिंग है वो भी एकदम स्ट्रेट फिंगर है। दोस्तों आप लोग को मैं नए नए जो हेयर कट से रिलेटेड वीडियोस ला रहा हूँ वो आप लोग प्रैक्टिस करते जाइए और हो सके तो मुझे आप लोग टैग भी कर सकते हो प्रैक्टिस करने के बाद। टैग करने के लिए आप लोग मेरे Instagram आईडी पर आइए, मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर भी काफ़ी नए नए हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड और हेयर कलरिंग से रिलेटेड वीडियो रहते हैं, जो कि शॉर्ट फॉर्म में काफ़ी कुछ आपको सीखने मिलेगा। तो जाइए मेरे Instagram पर मुझे फॉलो करिए, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हेयर स्टाइलिश रोहित। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो नेप का एरिया था वहाँ का सारे सेक्शन हमने स्टेप बाय स्टेप कट कर लिए हैं। आप लोग हमेशा पतले पतले सेक्शन में ही लेकर कट करिए, क्योंकि अगर आप लोग ने ज़्यादा मोटे सेक्शंस लिया तो बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ हेयर्स हमारे अनइवन कट हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें एक परफेक्ट लुक जो हमें चाहिए स्ट्रेट फिंगर वाला जो ग्रिपिंग और जो हम स्ट्रेट फिंगर से जो सीजर से हम कट करते हैं वो भी हमें प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाता। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए पतले सेक्शंस पर ही आपको वर्क करना है। अब हमारा यहाँ नेप का एरिया कट हो चुका है। अब आते हैं हम यहाँ पर ईयर टू ईयर वाले सेक्शन पर।
दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सबसे मेन ये जानने की ज़रूरत है कि दोस्तों आप लोग को गाइडलाइन कहाँ से मिलेगी। गाइडलाइन मिलेगी आप लोग ने जो बैक साइड में कट किया है वहाँ से हम थोड़ा सा हेयर्स लेंगे और देन उसी के अकॉर्डिंग उसी के साइज़ का हम कट करेंगे, क्योंकि गाइडलाइन के बिना कभी भी आप लोग को अंदाज़ा हेयर कट नहीं करना, यानी कि अपने मन से कुछ भी नहीं काटना है। आप लोग को जब तक गाइडलाइन नहीं मिले प्रॉपर कटिंग नहीं हो पाएगी, प्रॉपर परफेक्ट रिजल्ट नहीं आएगा। इसीलिए हमेशा गाइडलाइन लीजिए और गाइडलाइन से ही कट करिए। दोस्तों ये हेयर कट जितना आसान लग रहा है उतना आसान नहीं है, क्योंकि जब छोटे बच्चों का आप लोग Baby Girl Haircut का आप जब कट करोगे तो वो बहुत बार एक नॉर्मल स्टेप में नहीं बैठते, वो हिलते रहते हैं हमेशा। तो आप लोग को वो चीज़ें ध्यान में रखते हुए बहुत ही प्रॉपर तरीके से आप लोग को जो आपकी हेड की जो पोजीशन है वो पोजीशन आप लोग को सेट करना है और बार बार वो हिलाएंगे, लेकिन आप लोग को उसी हिसाब से हेड का पोजीशन रख के देन कट करना है। तो जितना देखने में आसान लगता है उतना नहीं है। जब आप लोग कट करोगे कोई छोटी Baby Girl Haircut का हेयर कटिंग, तब आपको पता चलेगा कि कितना ज़्यादा हार्ड रहता है, क्योंकि अगर हेड का पोजीशन बराबर नहीं है तो आपका हेयर कट प्रॉपर नहीं होगा, जिसके बाद वो लास्ट में जो फाइनल रिजल्ट आप लोग देखोगे तो प्रॉपर नहीं आएगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ब्लो ड्राई भी करके दिखाया हूँ कि हमें किस तरह से ब्लो ड्राई कर लेना है और देन उसके बाद में हमारा फाइनल रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग सा मिलने वाला है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हमने समझ लीजिए कि पूरा हेयर कट हमारा कट कर लिया है। अब सबसे मेन हमारा आता है जो हमारा फ्रंट का जो हम लोग फ्लिक्स कट करने वाले हैं, जिसे आप लोग बोल सकते हो बैंग्स। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर फोरहेड्स पे हम लोग बैंग्स कट करने वाले हैं और बैंग्स के लिए आप लोग हमेशा कट जब कर रहे हो तो आप लोग को थोड़ा सा साइज़ बड़ा ही रखते हुए कट करना है, क्योंकि जब हम लोग अगर ज़्यादा कट कर दिए तो एक बार वो फोरहेड्स के ज़रा ऊपर चला गया तो वो नीचे की तरफ नहीं आ सकता, बहुत शॉर्ट हो जाएगा। इसलिए आप लोग थोड़ा सा लॉन्ग में ही कट करिए, क्योंकि अगर ज़्यादा लॉन्ग है तो हम उसे फिर से एक आध बार कट करके शॉर्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान में रखिए और हमेशा आप लोग आपके क्लाइंट को भी एक बार पूछ लीजिए, जो भी साथ में आया है फैमिली मेम्बर उसको भी पूछ लीजिए कि इन्हें कितना शॉर्ट बैंग्स चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग कट करना है। तो यहाँ पर मैं मेरे हिसाब से कट कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे क्लाइंट ने हमारे ऊपर ही सेट कर दिया है पूरा कि आप ही आपको जैसा अच्छा लगे कट करिए। तो हमने उस हिसाब से एक साइज़ को मेंटेन रखते हुए हम हमारा यहाँ पर बैंग्स कट कर रहे हैं। इनका हेयर्स आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी स्ट्रेट हेयर है। स्ट्रेट ऐसा है जैसे लग रहा है कि इन्होंने स्ट्रेटनिंग कराई, बट इनका नेचुरली एकदम स्ट्रेट हेयर है। और स्ट्रेट हेयर को जब आप लोग कट करोगे तो उसे टर्न करने के लिए आप लोग को ब्लो ड्राई काफ़ी अच्छी तरीके से करना पड़ता है। तो चलिए हमारा फोरहेड्स का जो बैंग्स था वो भी हमने कट कर लिया है। अब हम इसे करेंगे अच्छी तरीके से ब्लो ड्राई। ब्लो ड्राई करने के लिए आप लोग पहले अच्छी तरीके से कूल ब्लो ड्राई कर लिए, क्योंकि कूल ब्लो ड्राई जब आप लोग जो फोरहेड्स का हेयर है वहाँ पर इसलिए करोगे कि अगर वहाँ पर ज़्यादा हीट देंगे तो वो मुंह पर फेस पर ज़्यादा हीट आ सकता है, इसीलिए आप लोग को वो चीज़ ध्यान में रखनी है। तो हमारा हेयर कट देखिए कट हो चुका है और अब हमने इसे कूल ब्लो ड्राई किया है। देन उसके बाद में शॉर्ट हेयर है, इसके लिए धीरे धीरे आप लोग को मीडियम हीट का यूज़ करना है, ज़्यादा हीट नहीं देना है। बालों का अच्छे तरीके से ड्राई करना है। फिर स्मॉल ब्रश से आप लोग को अच्छी तरीके से इन करना है पूरा। और जब प्रॉपर तरीके से आप लोग इन कर लोगे तो देख सकते हो कि नीचे किस तरह से टर्न वाला लुक आ रहा है। तो इस तरह से आप लोग को ब्लो ड्राई कंप्लीट करना है, देन फ्रंट में भी आप लोग को उसे इन कर लेना है। और अब ये हमारा फाइनल रिजल्ट कंप्लीट हो चुका है। आप देखिए आप लोग को ये हेयर कट कैसा लग रहा है। फ्रंट का लुक जो बैंग्स आया है, एप्पल कट जिसे हम लोग बोलते हैं, बहुत ही बेस्ट लग रहा है। आप लोग कमेंट्स करके बताओ कि आपको कितना अच्छा लगा। प्रैक्टिस करिए और इसी तरह नए नए वीडियोस आप लोग के मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.